हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं Pt Balralm Pandey, हाजिर हूं 11 February 2023 Aaj Ka rashifal लेके। बात करेंगे किन राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है और किन राशि वालों को बेहद सावधान रहने की जरूरत है। चंद्रमा आज मंगल के नक्षत्र में है, तो कैसा रहेगा मेष राशि लेके मीन राशि तक के लोगों के लिए जानेंगे। तो राशि के क्रम में बात करेंगे सबसे पहली राशि मेष। मेष राशि के लोगों के लिए कहा जाए तो दिन का पूर्वार्ध बहुत अच्छा नहीं रहने वाला है। दिन के पूर्वार्ध में कुछ वाद विवाद, अचानक कई समस्याओं का आना और कहीं ना कहीं देखा जाए तो स्वास्थ्य में भी अपच की स्थिति या कमर में दर्द की स्थिति बन सकती है। तो जो भी काम करना हो तो आप मध्याह्न के बाद उत्तरार्ध में करें तो ज़्यादा श्रेष्ठ रहने वाला है। दिन के उत्तरार्ध में आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। दिन के पूर्वार्ध में जो समस्याएं रहेंगी वो दिन के उत्तरार्ध में दूर हो जाएंगे। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन भी दिन के पूर्वार्ध में कहीं ना कहीं वाद विवाद, कलह की स्थिति बनेगी, परंतु दिन के उत्तरार्ध मध्याह्न के बाद सभी समस्याओं का समाधान होता हुआ दिखाई देगा। वहीं बात करें ये स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट के लिए दिन आज मिला जुला रहने वाला है। और स्वास्थ्य की बात करें तो पूर्वार्ध में समस्याएं होंगी, परंतु दिन के उत्तरार्ध आते आते स्वास्थ्य भी बेहतर हो जाएगा। वहीं बात करें निवेश की, तो निवेश मध्याह्न के बाद दिन के उत्तरार्ध में निवेश करना श्रेष्ठ रहेगा। तो प्रिय दर्शकों, आज बेहद जरूरी होगा कि जो भी काम करें तो प्रयत्न करें मध्याह्न के बाद दिन के उत्तरार्ध में दोपहर 1 बजे के बाद करें तो ज़्यादा श्रेष्ठ आपको रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं वृष राशि की। वृष राशि के लोगों के लिए दिन का पूर्वार्ध ज़्यादा श्रेष्ठ है और दिन का उत्तरार्ध कहीं ना कहीं वाद विवाद, समस्याएं, रोग आदि तरह तरह की समस्याएं होने वाली हैं। तो जो भी काम करना हो तो वृष राशि वालों को दिन के पूर्वार्ध में दोपहर 1 बजे के पहले, मध्याह्न के पहले ही कर लें। और साथ में इस बात का भी ध्यान रखें कि कभी किसी समय भी जल्दबाजी ना करें। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन मिला जुला रहने वाला है और स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन कहा जाए तो 50-50 कहा जाएगा। और वहीं बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य दिन के उत्तरार्ध में समस्याएं आ सकती हैं, परंतु दिन के पूर्वार्ध थोड़ा आपके लिए बेहतर रहने वाला है। और वहीं बात करें निवेश की तो दिन के पूर्वार्ध में ही निवेश कर लें, दिन के उत्तरार्ध में निवेश करना कहीं ना कहीं पैसा फंसने की स्थिति बन सकती है। <clears throat> तो आज का मूल मंत्र यही रहेगा वृष राशि वालों के लिए, जो भी काम करना हो वो मध्याह्न के पहले एक बजे के पहले ही कर लें, क्योंकि फिर चंद्रमा की स्थिति बदल जाएगी जिससे समय आपके अनुकूल नहीं रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि की। तो मिथुन राशि के लोगों के लिए दिन का पूर्वार्ध उत्तरार्ध पूरा बेहतर है। आज आपको कोई गाड़ी वाहन का यदि कोई काम रुका हुआ था या प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ कोई काम रुका हुआ था उसे आप कर सकते हैं, या बैंकिंग सेक्टर से जुड़ा हुआ, फाइनेंस से जुड़ा हुआ कोई काम रुका हुआ था उन्हें भी आप कर सकते हैं। और साथ में सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए काम भी यदि रुके हुए थे उन्हें भी आप कर सकते हैं। सरकारी अधिकारियों का आज सहयोग प्राप्त होने वाला है। दाम्पत्य जीवन भी बेहतर रहेगा और स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन विशेष फलदायी होगा। आज पहले से यदि कोई समस्याएं चल रही थी तो वो दूर होंगी और पढ़ाई में मन लगेगा। और वहीं बात करें स्वास्थ्य की तो स्वास्थ्य भी बेहतर रहने वाला है और निवेश भी आप कर सकते हैं। तो आज का दिन मिथुन राशि वालों के लिए बेहद लाभदायक रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि के लोगों के लिए आज का दिन श्रेष्ठ है। आज देखा जाए तो कहीं ना कहीं आपको कोई बड़े प्रोजेक्ट की प्राप्ति हो सकती है, कोई बड़ी डील आपको मिल सकती है और घर परिवार में भी खुशी का माहौल रहेगा। पहले से यदि कोई अनबन चल रही थी, वाद विवाद चल रहा था घर के सदस्यों के बीच, भाई बंधुओं के बीच, वो दूर होगा और आज रिश्तों में नज़दीकियां बढ़ने वाली हैं। और वहीं बात करें दाम्पत्य जीवन की, दाम्पत्य जीवन भी श्रेष्ठ रहेगा और स्टूडेंट को भी आज सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं। वहीं बात करें स्वास्थ्य की, स्वास्थ्य भी बेहतर रहेगा, स्वास्थ्य में कोई खास समस्या नहीं दिखाई दे रही है। बात करें निवेश की तो निवेश आप कर सकते हैं। निवेश करना आज आपके लिए विशेष सहयोगी होगा, विशेष लाभदायक होगा और सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए, हुए काम भी आप कर सकते हैं। तो आज का दिन कर्क राशि वालों के लिए श्रेष्ठ परिणाम लाने वाला होगा। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो भी आप काम करें जल्दबाजी नहीं करना है। जल्दबाजी करना बने हुए कामों को बिगाड़ सकता है। अब बात कर लेते हैं सिंह राशि की। तो सिंह राशि के लोगों के लिए देखा जाए तो आज का दिन श्रेष्ठ रहने वाला है। आज यदि पहले से कोई लंबे समय से बीमारियां चल रही थी तो उनमें आज आपको थोड़ा राहत देखने को मिलेगी और गुप्त धन की प्राप्ति भी आज हो सकती है। या पहले से आपने कोई निवेश किया था तो उसमें आज लाभ मिल सकता है।
और दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन भी कहा जाए तो सुखमय ही रहने वाला है। और ये स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण रहेगा, बेहद शुभ कारक रहेगा। वहीं बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में कोई खास समस्या नहीं दिखाई दे रही है, बल्कि छुटकारा मिलने वाला है यदि कोई समस्याएं चल रही थी। <clears throat> और निवेश की बात करें तो निवेश आप कर सकते हैं। तो और घर परिवार में भी कोई यदि समस्याएं उलझने चल रही थी तो वो भी दूर होने वाली हैं। तो आज का दिन कहा जाए तो सिंह राशि वालों के लिए श्रेष्ठ परिणाम लाने वाला है। बस आपको अपने मूल स्वभाव को छोड़ना है, क्रोध किसी के ऊपर नहीं करना है। क्रोध करने से समस्याएं खड़ी हो सकती हैं। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि की। तो कन्या राशि के लोगों के लिए भी आज का दिन कहा जाए तो बेहतर है। बस आपको इस बात का ध्यान रखना होगा, अपने विपरीत का पूर्ण सम्मान करें, अपने विपरीत के प्रति पूर्ण समर्पण रखें। आज विपरीत के प्रति आपको पूर्ण सम्मान इसलिए रखना चाहिए कि आपके काम जिससे बनते रहें। और दाम्पत्य जीवन भी कहा जाए तो मिला जुला रहने वाला है। और स्टूडेंट के लिए आज का दिन कहा जाए तो थोड़ा संघर्षपूर्ण होगा। आज मानसिक टेंशन होने की संभावना है। सफलता तो प्राप्त होगी, पढ़ाई में मन लगेगा, परंतु बीच बीच मन कहीं ना कहीं भ्रमित हो जाएगा। और निवेश की बात करें तो निवेश आप कर सकते हैं, परंतु बेहद सावधानीपूर्ण निवेश करें। अब बात कर लेते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि के लोगों के लिए देखा जाए तो बेहद ज़रूरी है कि जो भी काम करना हो वो दिन के पूर्वार्ध में कर लें तो ज़्यादा श्रेष्ठ आपको परिणाम देखने को मिलेंगे। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन भी मिला जुला रहेगा और स्टूडेंट को भी आज सफलताएं प्राप्त होंगी, परंतु आपको नींद से संबंधित कोई समस्याएं हो सकती हैं तो स्वास्थ्य का ध्यान रखें, टेंशन में ना आए, टेंशन से बचने की कोशिश करें। निवेश की बात करें तो निवेश करना बहुत श्रेष्ठ नहीं है। यदि बहुत ज़रूरी हो तो छोटा निवेश करें और बहुत अच्छे से रिसर्च करने के बाद ही निवेश करें। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि के लोगों के लिए दिन कहा जाए तो बेहतर ही रहने वाला है, परंतु दिन का पूर्व दिन का पूर्वार्ध ज़्यादा श्रेष्ठ है। दिन के पूर्वार्ध में कोई भी काम करना हो उसे कर लें। दिन का उत्तरार्ध कहीं ना कहीं मिला जुला फल देने वाला होगा और दिन के उत्तरार्ध में कोई यात्रा का भी मौका आपको मिल सकता है। और दाम्पत्य जीवन भी कहा जाए तो श्रेष्ठ ही रहेगा। दाम्पत्य जीवन में कोई खास समस्याएं नहीं दिखाई दे रही हैं। और स्टूडेंट के लिए भी कहा जाए तो आज का दिन बेहद लाभदायक रहने वाला है। थोड़ा दिन के उत्तरार्ध में मानसिक टेंशन होने की संभावना है, परंतु यदि आप प्रयत्न करेंगे तो बच सकते हैं।
और स्वास्थ्य में भी कोई खास समस्या नहीं दिखाई दे रही है। निवेश भी आप कर सकते हैं, परंतु इस बात का जरूर ध्यान रखें कि जो भी काम करना हो तो एक बजे के पहले ही दिन के पूर्वार्ध में ही कर लें, तो ज़्यादा श्रेष्ठ परिणाम देखने को मिलने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं धनुराशि की। तो धनुराशि के लोगों के लिए कहा जाए तो बेहद ज़रूरी होगा कि दिन का उत्तरार्ध आपको ज़्यादा श्रेष्ठ परिणाम देने वाला होगा। तो जो भी काम करना हो तो दिन के उत्तरार्ध में कर लें। दिन के पूर्वार्ध में कहा जाए तो हृदय संबंधित समस्याएं, आपस में घर परिवार में समस्याएं और गाड़ी वाहन से भी समस्याएं होंगी, तो इसलिए यात्रा करने से बचना चाहिए। यात्रा करना आज के लिए कहीं ना कहीं नुकसानदायक हो सकता है। और ज़मीन जायदाद से जुड़े हुए जो भी काम है उनमें पड़ने की कोशिश ना करें, क्योंकि आज ज़मीन जायदाद से संबंधित लेके कोई बात विवाद उलझने पैदा हो सकती हैं। घर परिवार में कहीं ना कहीं ऐसा माहौल बनने वाला है जिससे एक दूसरे के प्रति अविश्वास की स्थिति पैदा हो सकती है और सरकारी क्षेत्र के अधिकारियों का भी गुस्सा आज आपके ऊपर आने वाला है। तो ऐसे कामों से बचें, सरकारी क्षेत्र के कामों से जितना हो सके तो बचें, तो ज़्यादा श्रेष्ठ रहने वाला है। परंतु दिन का उत्तरार्ध कहीं ना कहीं आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा। तो जो भी दिन के स्टार्टिंग में समस्याएं होंगी, चाहे स्टूडेंट की बात करें, चाहे स्वास्थ्य की बात करें और चाहे निवेश की बात करें, तो जो भी आपको काम करना हो तो ज़्यादा प्रयत्न करें कि दिन के उत्तरार्ध में एक बजे के बाद, मध्याह्न के बाद करें, तो आपको श्रेष्ठ परिणाम देखने को मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि के लोगों के लिए बेहद ज़रूरी है कि आज सावधानी बरतें, किसी से वाद विवाद ना करें, सभी से प्रेम से रहने की कोशिश करें। यदि कोई आपको दो बात बोल भी देता है तो ज़रूरी है कि आप अपने वाणी में संयम रखें, किसी के ऊपर क्रोध ना करें और साथ में अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। आज कुछ कफ जन्य तकलीफें, गले में दर्द या हाथों में दर्द वगैरह हो सकता है जोड़ों में, तो इससे भी बच स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। और साथ में इस बात का भी ध्यान रखें कि घर में आपस में कलह ना हो, वाद विवाद ना हो, तो इन ज़्यादा प्रयत्न करें कि बाहर तो टाइम देना है अपने काम में, साथ में घर में भी टाइम देने की कोशिश करें। और कोई कुछ बात छोटी हो भी जाती है तो थोड़ी समझ लें, तो ज़्यादा श्रेष्ठ परिणाम कहा कहे जाएंगे। और स्टूडेंट को भी आज संघर्ष करना पड़ेगा और स्वास्थ्य स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से जैसे मैंने बता ही दिया, और निवेश भी करने से आज आपको बचना चाहिए। तो कहा जाए कि आज का दिन बेहद ज़रूरी है सावधानीपूर्ण बिताने की। यदि कर्म करने से पीछे नहीं हटते हैं और अपने वाणी में कंट्रोल रखते हैं तो आज के दिन को बेहतर आप बना सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि के लोगों के लिए भी बेहद ज़रूरी होगा कि आप अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। स्वास्थ्य से संबंधित कोई समस्याएं बन सकती हैं या पहले से चली आ रही बीमारियों में आज और भी तकलीफ बढ़ने की संभावना है। और साथ में इस बात का भी ध्यान रखें कि आपस में कलह ना होने पाए घर परिवार में, और अपने वाणी में भी कंट्रोल रखें। आज ऐसी कोई बातें निकल सकती हैं जिससे बने हुए काम बिगड़ सकते हैं, तो जितना हो सके तो कम बोलें। और साथ में बैंकिंग या फाइनेंस से जुड़े हुए काम कल के लिए टाल दें तो ज़्यादा श्रेष्ठ रहने वाला है। और ये स्टूडेंट के लिए दिन कहा जाए तो मिला जुला रहेगा, डिपेंड करेगा आपकी मेहनत के ऊपर और अपने मन को एकाग्र करके कितना आप मन से पढ़ाई करते हैं। वहीं बात करें निवेश की तो निवेश करने से बचना चाहिए। अब बात कर लेते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के लोगों के लिए देखा जाए तो दिन का पूर्वार्ध ज़्यादा श्रेष्ठ है। दिन के पूर्वार्ध में आपको कई सफलताएं मिलेंगी, बिगड़े हुए काम बनने वाले हैं, कोई बड़े प्रोजेक्ट की बड़ा प्रोजेक्ट आपके हाथ लग सकता है, परंतु आपको संयम रखना होगा कि दिन के उत्तरार्ध मध्याह्न के बाद समय बहुत अच्छा नहीं है, अनुकूल आपके नहीं रहने वाला है। तो जो भी काम करना हो तो दिन के पूर्वार्ध में दोपहर एक बजे से पहले कर लें तो आपको बेहतर दिखाई देगा रिजल्ट। और दाम्पत्य जीवन भी कहा जाए तो मिला जुला रहेगा और स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन सफलतादायक तो है, परंतु दिन का उत्तरार्ध कहीं ना कहीं मानसिक टेंशन दे सकता है। और साथ में निवेश भी यदि करना है तो दिन के पूर्वार्ध में ही करें, मध्याह्न के पहले, एक बजे के पहले। तो आज का मूल मंत्र यही है कि जो भी काम करना हो तो जल्दी से कर लें तो ज़्यादा श्रेष्ठ रहने वाला है। तो प्रिय दर्शकों, ये रहा मेष राशि से लेके मीन राशि तक का aaj ka rashifal. आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हरिओम।